जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 नवंबर और 20 नवंबर के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए नवंबर माह के ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे इन दो दिनों के बारे में। कौन सी तिथि होगी, नक्षत्र क्या होगा, योग क्या बनेगा और चंद्रमा की स्थिति कैसी होगी, और उसी के आधार पर बात करेंगे इन दो दिनों के आपके स्वास्थ्य, शिक्षा, व्यापार, आपके प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, व्यापार सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बात करते हैं सबसे पहले तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में। तो 19 नवंबर का दिन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है जो साढ़े तीन बजे तक रहेगी, उसके बाद अष्टमी तिथि लग जाएगी। इस दिन अश्लेषा नक्षत्र रहेगा और ब्रह्म नाम का योग बन रहा है। ये मंगलवार का दिन है और चंद्रमा रात्रि साढ़े नौ बजे तक कर्क राशि में रहेंगे, उसके बाद सिंह राशि में चले जाएंगे। सूर्य अभी विशाखा नक्षत्र में है और वृश्चिक राशि में है। 20 नवंबर की बात करें, 20 नवंबर कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है और इस दिन मघा नक्षत्र रहेगा। इंद्र नाम का योग बन रहा है। ये बुधवार का दिन है। चंद्रमा सिंह राशि में है और सूर्य अपना नक्षत्र परिवर्तित करेंगे। सूर्य विशाखा नक्षत्र से अनुराधा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। तो दोस्तों, इसी के आधार पर अब हम जानेंगे कि ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। सबसे पहले हम यदि नव, 19 नवंबर की बात करें तो 19 नवंबर को काल भैरव अष्टमी है, यानी काल भैरव जयंती, जो भगवान शंकर के ही अंश माने जाते हैं। इस दिन कुछ उपाय किए जाते हैं, कुछ पूजा अर्चना की जाती है जो कि आपको कई तरह की परेशानियों से, कष्टों से मुक्ति दिलाते हैं। तो इस पूजा और इनके बारे में, उपाय के बारे में हम वीडियो के अंत में जानेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं इन दो दिनों में आपके लिए क्या-क्या होने वाला है। तो दोस्तों, जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके 10वें और 11वें भाव में है, यानी 19 नवंबर 10वें भाव में चंद्रमा रहेंगे और 20 नवंबर आपके 11वें भाव में चंद्रमा की उपस्थिति होगी। तो ये जो समय होगा ये आपके लिए कई मायनों में अच्छा समय रहने वाला है। 11वें भाव में चंद्रमा बहुत ही अच्छे परिणाम देते हैं, 10वें भाव में कुछ मिला जुला असर देते हैं। लेकिन वहीं इन दो दिनों में कई नक्षत्रों में परिवर्तन भी हो रहा है और कुछ खास संयोग भी बन रहे हैं, तो उनका असर भी आपके जीवन पर देखने को मिलेगा। इस समय आप कुछ नया करने के लिए अपनी इच्छाओं पर ध्यान देंगे, यानी आपकी इच्छा होगी कि आप अपने जीवन में कुछ नया करें, कुछ नयापन आप लेकर आएं और कुछ नया करने, कुछ नया पाने की तीव्र इच्छा आपके मन में चल रही होगी, जो आपसे ये अपनी ज़िंदगी को एक नए ढंग से जीने के लिए प्रेरित करेगी। या आपके अंदर से किसी चीज़ को लेकर अगर कोई डर है तो उस वो डर आपका इस समय निकल जाएगा।
ये समय आपके लिए एक अच्छे बदलाव का समय हो सकता है। कामकाज के लिहाज से आप काफ़ी व्यस्त रहने वाले हैं, काम की अधिकता भी आपके पास रहेगी। इस समय आप मीटिंग्स में घिरे रह सकते हैं, पूरा दिन आप किसी मीटिंग में रह सकते हैं। अगर इस समय आप अपनी सभी जिम्मेदारियों के को सही से पूरा कर पाएंगे तो आपके बॉस और आपके साथियों पर इसका बहुत ही पॉजिटिव प्रभाव पड़ने वाला है। आप पूरी मेहनत से काम करें तो आप देखेंगे कि सब कुछ आपके हक में होगा, यानी आपके जो सहयोगी हैं वो भी आपके काम की प्रशंसा करेंगे, जो आपके बॉस हैं उनकी नज़र भी आप पर होगी। इस समय कोई व्यक्ति आपसे भुगतान के लिए आ सकता है तो आपको इसमें थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। आप अगर आप उसका भुगतान कर दें तो अच्छा होगा। अगर आपने किसी से कर्ज लिया हुआ है, किसी से पैसे लिए हुए हैं, तो उसका भुगतान आप करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और अपने बजट को अच्छे से मैनेज करके आप चलें, यानी खर्च सीमा में रहकर ही करें। उधार की खरीदारी आप कुछ ना करें, वरना वो जो उधार की खरीदारी होती है वो आपके जो बैलेंस है उसको बिगाड़ देती है। इस समय आप जो भी योजना बना रहे हैं या फिर पिछले समय में जो आपने योजनाएं बनाई थी वो योजनाएं अधिकांश आपकी पूरी हो जाएंगी। इस समय आपका जो ध्यान है वो अपने काम पर केंद्रित होगा और अपने काम को लेकर आप बेहद परिश्रम भी करेंगे। अपनी योजनाओं को सफल बनाने के लिए आप अपने कार्यों को आगे बढ़ाएंगे, लोगों से बातचीत करेंगे। व्यापारियों की यदि बात करें तो व्यापारियों के लिए ये समय बेहद अनुकूल रहने वाला है। व्यापारियों की जो सोच होगी वो बड़ी प्रखर होगी और अपनी सोच से आप एक सम्मान के पात्र बन सकते हैं, यानी आपको कोई सम्मान इस समय दिया जा सकता है। आर्थिक रूप से आप खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे और इस समय कुछ निवेश करने का योग भी आपके लिए बना हुआ है, चाहे छोटा ही निवेश, लेकिन निवेश का योग आपके लिए बना हुआ है। ये समय यात्राओं के लिए भी है, यात्राओं का योग आपके लिए है। इस समय हो सकता है आप अपने परिवार के साथ कोई छोटी डेस्टिनेशन पर जा पाएँ, जो आपके लिए एक अच्छा समय होगा परिवार के साथ एंजॉय करने का। और परिवार के साथ बिताया गया समय आपके लिए सबसे अधिक आनंददायक रहने वाला है। आप इस समय समाज में भी सक्रिय रहेंगे, सामाजिक रूप से आप सक्रिय होंगे। अगर आप अविवाहित हैं तो आप शादी के बारे में इस समय विचार कर सकते हैं, यानी आपके लिए शादी का योग इस समय बना हुआ है। और ये जो समय होगा ये नौकरी पेशा लोगों के लिए अपने कार्यस्थल पर कोई एक नई उपलब्धि हासिल करने का भी होगा। हो सकता है कोई प्रोजेक्ट आप बनाएं या कोई ऐसी आपके मन में ऐसा कोई आइडिया आए जो आप अपनी बॉस को दें और उस पर आपकी सराहना की जाए। तो ये समय व्यापारी और नौकरी करने वाले लोग दोनों के लिए ही बड़ा ही अच्छा रहने वाला है।
इस समय पारिवारिक तौर से भी आपके लिए बेहद अच्छा समय रहेगा। इस समय रिश्तेदारों का आना जाना हो सकता है या फिर आप रिश्तेदारों के घर जा सकते हैं। यानी इस समय कुटुंब का मिलने का योग है, तो इस समय आप जो इन लोगों से काफ़ी दिनों से नहीं मिले हैं उन लोगों से इस समय मिल सकते हैं। संतान पक्ष की बात करें तो संतान पक्ष की तरफ से कोई बड़ा ही शुभ समाचार आपको सुनने को मिल सकता है। जो काम आपके बिगड़े हुए थे वो काम बन जाएंगे, जिससे मन में प्रसन्नता का भाव रहेगा। यदि परिवार में कोई लंबे समय से बीमार है या आपको कोई परेशानी है तो वो परेशानी दूर होगी, रोग इस समय दूर होंगे, आर्थिक लाभ की भी प्राप्ति होगी, अविवाहित लोगों की बात आगे बढ़ेगी और इस समय जो विवाहित लोग हैं उनके लिए भी बड़ा ही अच्छा समय बना हुआ है। आप अपने जीवन साथी के साथ ये समय बड़ा ही आनंदपूर्वक बिताएंगे। या तो आप वेकेशन पे जा सकते हैं, वरना आप घर में इस समय को एंजॉय कर सकते हैं। घर में अच्छा समय बीतेगा। इस समय सैर सपाटा आपके लिए एक मेन चीज़ होगी जो इन दिनों आपके लिए ये सैर सपाटे का योग बना हुआ है। इस समय आप मित्रों को, परिजनों को छोड़कर आपस में एक दूसरे के साथ समय बिताने का अवसर आपको मिलेगा। तो ऐसे मौके जो मिलते हैं उनके आप फ़ायदा उठाएं और अच्छा मौका होगा आपके लिए। दिन भर की व्यस्त दिनचर्या से बाहर निकलकर कुछ अच्छे क्षणों को याद करें। जब आप अपने जीवन साथी से मिले या पहली मुलाकात, ऐसी कुछ चीज़ें आप याद करेंगे। प्रेम जीवन की बात करें तो बेहद उत्साहपूर्वक एक दूसरे के साथ आप समय बिता पाएंगे। तो ये जो समय होगा ये आपके लिए बड़ा ही अनमोल समय होगा, जो आपको पारिवारिक रूप से खुशियां देगा, व्यापारिक रूप से और आपके नौकरी की तरफ से आपको संतुष्ट रखेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो इस समय आप ध्यान भी करेंगे, स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी भी नज़र नहीं आ रही है। अपनी भावनाओं को काबू में रखना आप सीखेंगे। योग और ध्यान करेंगे, सैर सपाटे के लिए जाएंगे और दिमाग भी आपका इस समय शांत रहने वाला है। तो इस समय का आप पूरा लाभ उठाएं, क्योंकि ऐसा समय जब आता है तो उसका पूरा लाभ उठाना चाहिए, क्योंकि ये समय बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, शिक्षार्थियों के लिए ये समय अनुकूल बना हुआ है। विद्यार्थी इस समय अब उनका जो माइंड होगा वो शार्प होगा और इस समय विद्यार्थी अपने घर परिवार पर भी समय बिताएंगे, घर वालों को भी समय देंगे और अपनी पढ़ाई के लिए भी समय निकालेंगे। तो ये जो समय है ये सभी के लिए बेहद अच्छा समय रहेगा। अब हम बात करते हैं काल भैरव जयंती के बारे में। इस दिन आपको क्या कार्य करना चाहिए? तो दोस्तों इस दिन आप काल भैरव की पूजा करें। ये भगवान शंकर के ही अंश माने जाते हैं और अष्टमी तिथि को ये होता है। तो इस दिन विधि पूर्वक यदि आप पूजा करते हैं या कुछ दान करते हैं, उपाय करते हैं, तो कई प्रकार के कष्टों का निवारण होता है। एक तो इस दिन दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इस दिन आप काली साबुत उड़द दान कर सकते हैं, जो आपके लिए बेहद हितकर रहेगी। या फिर आप पाँच नींबू भगवान भैरव को आप चढ़ाएं। इससे सभी परेशानियों का से आपको मुक्ति मिलती है। और विधिवत पूजा कर सकते हैं। पूजा में अक्षत, काले तिल, काली उड़द और काला कपड़ा जरूर होना चाहिए। साथ में धतूरा भी हो तो बहुत अच्छा है। और अगर नीले फूलों की माला हो जाए तो भगवान भैरव को आप ये अर्पित कर दें। ये समय आपके लिए कई तरह के कष्टों का निवारण का समय हो सकता है। तो जब भी कोई ऐसा मौका मिले तो उस मौके को कभी भी हाथ से नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि उपायों का फल निश्चित तौर पर मिलता है। तो दोस्तों, ये था 19 और 20 का तुला राशिफल। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले दो दिन के राशिफल के साथ।